Hi all of you, welcome to my YouTube channel let's do commerce. कैसे हैं बच्चे, आप सब अच्छे होंगे उम्मीद करता हूं। आज हम शुरू कर रहे हैं class 12 chapter number 4 planning. Topic का नाम है importance and significance of planning. जैसा कि पिछले वीडियो में आपने देखा था, हमने जो पढ़ाई की थी वो की थी features, nature and characteristics of planning. उसका जो हमारी चौपाई थी वो था डीसीपी ऑफ एमपी। आज की चौपाई का नाम है डॉक्टर सोडी। चलिए शुरू करते हैं डॉक्टर सोडी में। सबसे पहले डी और नीचे दिए गए आप एक एक वर्ड एक एक लाइन को समझें। इंपॉर्टेंस का पहला पॉइंट है Planning provide direction. Planning हमें दिशा देती है। डॉक्टर सोडी डी, डी से दिशा, डी से डायरेक्शन। सो Planning हमारे लिए एक pre determined course of action है। प्री डिटरमाइंड, पहले से निर्धारित किया हुआ प्लान। यह हमें डायरेक्शन देता है जो कि एम्प्लॉय को मदद करते हैं चलने के लिए। Planning क्लियर करता है एम्प्लॉयज को क्या करना है, कैसे करना है। एडवांस में जब हमें पता लग जाता है क्या करना है तो हमें दिशा मिल जाती है, कदम कैसे उठाना है। एम्प्लॉय को एडवांस में पता लगता है तो उसको डायरेक्शन मिलती है कैसे काम करना है। These leads to unity of direction. यहां मैं अंडरलाइन कर रहा हूं, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, स्टार लगा रहा हूं। और आपको याद होगा बच्चों, जब हम पढ़ रहे थे प्रिंसिपल्स, फेयोल के प्रिंसिपल, 14 फेयोल के प्रिंसिपल, उसी का पार्ट है unity of direction. Unity of direction के बारे में क्वेश्चन आएगा। Unity of direction is connected to which functions of management, that is planning. Okay, if there were no planning, employees would be working in different direction. अगर Planning नहीं होती तो एम्प्लॉय डिफरेंट डायरेक्शन में काम करते, संस्था का गोल कभी भी अचीव नहीं होता। तो Planning दिशा देती है। चलिए point number 2, planning reduce the risk of uncertainty. Planning क्या करती है? अनसर्टेनिटी को रिड्यूस करती है। संस्थाओं में हमें अचानक अनसर्टेनिटीज आती हैं जिसके बारे में पता नहीं होता, अनएक्सपेक्टेड सिचुएशंस आती हैं जिनको कि अंडरलाइन कर रहा हूं, रिड्यूस करती है। Planning करने से अनसर्टेनिटी हम रिड्यूस कर सकते हैं। Planning मैनेजर को हेल्प करता है कि कैसे वो फ्यूचर में कुछ एजम्पशन लेके चले, अगर ऐसा हो गया तो क्या करेंगे। माइंड में कुछ आपको माइंड में फ्यूचर के लिए कुछ पुराने अनुभवों से और माहौल को देखते हुए आपको ये तय करना है कि इस अनसर्टेनिटी से कैसे आपको ओवरकम करना है।
The plan also include unexpected risk such as a fire, calamities. समझ गए होंगे, कुछ अगर आग लग जाना, कुछ अगर कैलेमिटीज हो जाना, उसके लिए हम कैसे तैयार रहेंगे, कैसे उसको हम सॉर्ट आउट करेंगे। हमारे पास रिसोर्स होना चाहिए कि उन अनसर्टेनिटी को हम कैसे मीट करेंगे। तो फाइनली अनसर्टेनिटीज को रिड्यूस करती है Planning. कैसे? पुराने आपके पास्ट एक्सपीरियंस से इन्वायरमेंट को स्कैन करके, ये अगेन इंपॉर्टेंट है, पास्ट एक्सपीरियंस और इन्वायरमेंट को स्कैन करके आपको रणनीति बनानी पड़ेगी कैसे हम उसको रिड्यूस करेंगे। चलिए पॉइंट नंबर थर्ड देखते हैं। Planning reduce overlapping and wasteful activities. Planning कम करती है ओवरलैपिंग और वेस्टफुल एक्टिविटीज। कैसे? संस्था प्लान करती है माइंड में रिक्वायरमेंट, क्या रिक्वायरमेंट है सभी डिपार्टमेंट में। डिपार्टमेंटल प्लान करते हैं मेन ऑर्गेनाइजेशनल प्लान से। एज अ रिजल्ट कोऑर्डिनेशन होना चाहिए हर डिपार्टमेंट में। अगर manager comma non manager all the employees are following course of action, सब अगर कोर्स ऑफ एक्शन फॉलो करते हैं तो आपस में इंटीग्रेशन होगा, एकता होगी, और प्लान्स में सब में क्लैरिफाई थॉट्स होगा मुझे क्या करना है। कहने का मतलब है जब सबको अपना अपना काम मालूम होगा तो कोई भी ओवरलैपिंग नहीं होगी। Point number four, planning promotes innovative ideas. Planning promote करता है इनोवेटिव आइडियाज को। क्यों यार? जब Planning करेंगे, सोचेंगे सोचेंगे तो आइडियाज आएँगे। Planning के लिए हाई थिंकिंग चाहिए, इंटेलेक्चुअल प्रोसेस है ये। यहां पर आपको बेटर आइडियाज पता करने की कोशिश करनी पड़ती है, better methods, procedures particular job को करने के लिए। तो जो मैनेजर होता है उसको अलग से सोचना पड़ता है, थिंक डिफरेंटली फ्यूचर के लिए। इससे मैनेजर को इनोवेटिव और क्रिएटिव होना बहुत जरूरी है और उसके आइडियाज जनरेट होते हैं। नंबर फिफ्थ, Planning मदद करता है निर्णय लेने में। Planning मैनेजर को मदद करता है निर्णय लेने में। एडवांस में उसको सोचना पड़ता है, उसको प्रेडिक्शन करना पड़ता है फ्यूचर के लिए और उसके हिसाब से उसको निर्णय लेने पड़ते हैं, fast decision. Number six, planning stabilize establishes standard for controlling, very very important. ये Planning स्टैब्लिश करता है स्टैंडर्ड फॉर कंट्रोलिंग। देखिए कैसे, कंट्रोलिंग का मतलब होता है comparison between planned and actual output.
मान लीजिए आपने कहा मुझे 10 बैग मैन्युफैक्चर करनी है और आपने 8 बैग मैन्युफैक्चरिंग करी, प्लान्ड जो है वो 10 बैग का, लेकिन एक्चुअल में 8 आउटपुट हुआ, तो वहाँ पर वेरिएशन आया, उसको बोलते हैं डिफरेंस, अंतर। तो आप पता लगाओ ऐसा क्यों हुआ, फिर आप उसको मेजर करेक्टिव मेजर लो कि यार आखिर एक्चुअल तो हमारा 10 था, सॉरी प्लान 10 था, एक्चुअल 10 आया, तो मैच क्यों नहीं हुआ। अगर हमारा प्लान आउटपुट नहीं होगा तो हम कंट्रोलिंग मैनेजर कैसे कंट्रोल करेगा, बेस तो चाहिए उसके लिए। तो बेस जो होता है वो होता है प्लान्ड आउटपुट। Planning होनी बहुत जरूरी है, तभी तो आप उसके लिए मैच करेंगे। For example planned output for a week is 100 unit, अभी एग्जाम्पल ले रहा है, मैंने आपको ऑलरेडी बता दिया 10 बैग से। सो फाइनली कंट्रोलिंग जब भी होगी जब Planning होगी। 10 बैग का अगर आउटपुट है, अगर 8 बैग आउटपुट, 10 बैग की Planning है और 8 बैग आउटपुट हुआ है, तो आप कंट्रोल करेंगे आखिर 2 बैग क्यों कम हुए उसके बारे में सर्च करेंगे। सो कंट्रोलिंग का जब भी स्टैब्लिशमेंट होगा, जब Planning होगी, तो Planning अपने आप में इंपॉर्टेंस रखता है। तो फाइनली बच्चों कीवर्ड आप घर पे पढ़ लेंगे, एमसीक्यू, होमवर्क। और अगली चौपाई जो कि लिमिटेशन ऑफ Planning है उसका नाम है NCR DTC, North Central Region DTC Delhi Transport Company. अगला हमारा जो है वो वीडियो रहेगा चौपाई पे एनसीआर डीटीसी। अभी की चौपाई थी डॉक्टर सोडी, अगली चौपाई है एनसीआर डीटीसी। तो बच्चों मेरे साथ बने रहिए श्री बिजनेस चालीसा में, चौपाइयों से साथ, चौपाइयों के साथ बिजनेस पढ़ते रहिए। अगर आपको बिजनेस स्टडीज बहुत अच्छी लगती है और अगर आपको अच्छा लग रहा है कि मैं अच्छा पढ़ रहा हूँ, मेरे सब कुछ हो रहा है, तो मेरा रिक्वेस्ट यही है पूरी इंडिया में क्रांति फैला दो, सभी के पास ये वीडियो पहुंचा दो, स्टेटस लगा दो ताकि सबका भला हो, ताकि सब आपको दुआएँ देंगे। निःशुल्क अभी कोई चार्जेस नहीं है, सभी यूट्यूब चैनल, बड़े-बड़े चैनल वाले लोगों ने चार्जेस रख दिए हैं, पैसे रख दिए हैं। अभी मैं निःशुल्क पढ़ा रहा हूँ, ये मेरी इच्छा है, कब तक पढ़ाऊंगा वो मेरी इच्छा रहेगी। सो हाल फिलहाल आप स्टेटस लगाइए, अपडेट कीजिए, लोगों का भला कीजिए। Thank you very much, bye bye.